आज के दौर में दौलत और शोहरत किसे पसंद नहीं। हर कोई चाहता है कि लोग उसे नाम से पहचानें, चेहरे से जानें, लेकिन कई बार ज़्यादा फेमस होना भी भारी पड़ जाता है। ऐसा ही हाल ही में हुआ बॉलीवुड के फेमस एक्टर के साथ। शायद आप लोगों को थोड़ा-थोड़ा कुछ समझ में आ रहा होगा। अपना गजब का फेम हाल ही में बॉलीवुड के सुपरस्टार Aamir Khan को भारी पड़ गया, क्योंकि पाकिस्तान के न्यूज़ चैनल ने एक दोहरे हत्याकांड के आरोपी की जगह बॉलीवुड actor aamir khan की तस्वीर दिखा दी। हालांकि चैनल की इस हरकत के बाद वहां के पत्रकारों ने इस पर सवाल उठा दिए। अब आप लोग भी सोच रहे होंगे कि भला कोई न्यूज़ चैनल ऐसी हरकत कैसे कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान के एक न्यूज़ चैनल से ऐसी गलती हो गई है जिसने मिस्टेक से Accused की जगह Aamir Khan का फोटो दिखा दिया है। इस मिस्टेक को पाकिस्तान की पत्रकार ने खबर का स्क्रीनशॉट लेकर शेयर किया और कैप्शन में लिखा कि हम नहीं जानते थे कि भारतीय अभिनेता पिछले सत्रह सालों से पाकिस्तान में रह रहे हैं। Aamir Khan की फोटो दिखाने वाली चैनल को सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल किया जा रहा है। पाकिस्तान की अदालत ने मुजाहिर कौमी आंदोलन हक्की एमक्यूएम के नेता Aamir Khan को दोहरे हत्याकांड के मामले में सत्रह साल बाद दोष मुक्त किया। अभी न्यूज़ ने गलती से आमिर की जगह बॉलीवुड के Aamir Khan की तस्वीर लगा दी। हालांकि चैनल ने इस गलती को तुरंत सुधारा, पर तब तक ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी थी। चैनल की इस हरकत से Aamir Khan भी नाराज हैं। Aamir Khan laal singh chadda की शूटिंग में व्यस्त थे, लेकिन लॉकडाउन के चलते शूटिंग बंद है। ये फिल्म दो हज़ार इक्कीस में रिलीज हो सकती है। laal singh chadda उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई हॉलीवुड मूवी forrest gump का रीमेक है। इस फिल्म में tom hanks मुख्य भूमिका में थे। ये फिल्म दुनिया की ऑल टाइम इंस्पिरेशनल मूवीज में भी शामिल है। इस फिल्म ने बेस्ट पिक्चर, बेस्ट एक्टर और बेस्ट डायरेक्टर का ऑस्कर भी जीता था। लेकिन फिलहाल Aamir Khan की वायरल हुई तस्वीर को लेकर सोशल मीडिया पर तमाम तरह की बातें की जा रही हैं और इस पर मीम्स भी बनाए जा रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.